आपके स्वेम पाग घर में बहुत अच्छी होशिन बहुत ही अच्छी है उसका नाम है दूदी बोपड़ा यह जो दूदी बोपड़ा है यह अद्बुत है इसकी भाजी आप खाते हैं रोज बहुत अच्छा है तरकारी खाते हैं बहुत अच्छा है लेकिन अगर इसका रस पीए दूदी बोपड़े का तो आपके शरीर की पंद्रे बीमारियों को अकेला दूदी बोपड़े का रस्तिक कर देदा सबसे खराब बीमारी जिसको हिर्दय घाथ हिर्दय घाथ आप सब समस्तर हिर्दय घाथ हर कटें कार्डिय अगरस जितको भी है या हुआ है या होने क शक्यता है उन्सब की सबसे अच्छी ऑशळ three Welsh दूदी बोपले का रस क्या जिए दूदी बौपले को काटना झोटा पीस फिर छक्नी बनाना फिर उसको कपड़े में निचोड़ के रस को नहीं तो मिक्सर में सीधे छोटे लिविश काट प्रस्काट अब इसमें ढ हो दमीर का रस मिला जाएं इस छुटा चमण कोधने का तो इसी में झांच पोदिन अब ङए ठिर्सिजह मिला सकते हैं पोदिना तो आदार में ऑदारל में आल स्कुंध मैं अद्रक थोड़ा इसमें तुलसी का रस भी मिला सकते हैं आदा चर्मचों और यह सम्निला के जो रस तैयार हुआ इसको सुबह सुबह पी नहीं तो इससे क्या-क्या ठीप होने वाला है हिर्दय घात कितना भी खराब इस्तुकी का हो तीन महीने अगर किसी ने सतक ये पी लिया उसको जिन्दगी में दुबारा हिर्दय घात कभी नहीं और दौक्तर अभी कहता है आथो कि आपरेशन करा लो कल करा लो नहीं तो परसों आपको हर्कटेक आजाएगा आप दौक्तर क और नमस्ते करके धरा जाएगे और उसी दिन से दूदी घात का रस्कीना शुरू कर दीजिए तीन दिन भी अगर प्पी लिया तो मेरी गारेंटी है कि अगले 30 साल हर्क्रटेक नहीं आए कभी भी नहीं है तो हिर्दय घात की सभी बीमारियों में सबसे अच्छी होते है उनिवोपड़ी तरस कभी कभी डॉक्तर आपको यह कहता है कि आपके हिर्दय में ब्लॉकेज है आर्टवीज आपकी ब्लॉक हो गई है 90 परसेंट ब्लॉक हो गई दो आर्टवीज फिर बोलेगा एक कीसरी वाली 70 परसेंट ब्लॉक हो गई तो भी डॉक्तर को नमस्ते करके घर आ जाए वो तो बोलेगा अभी ऑपरेशन करा लो नहीं तो कभी भी मर जाओ गई तो डॉक् के पास जाने की गरेजी नहीं पोड़ी है, हिर्दा की सभी बीमारियों में सबसे अच्छे हो सब है दूधी भूपड़ा, इस दूधी भूपड़े से और भी एक रोग ठीक होता है, ये संधिवाद, अगर गुरगे का दर्द है, कमर का दर्द है, कन्वे का दर्द है, एक और रोग ठीक होता है, कबजियत, कोष्ट बद्दता, मल बद्दता, इसी दूधी भूपड़े से एक और रोग ठीक होता है, और वो रोग आपके रक्त के विकार का है, रक्त में कही बार एसिडिटी बढ़ जाते हैं, रक्त में एसिडिटी आजाते हैं, ज्यादा तर सबसे खड़ाब होते हैं इतने खतरनाग रोग आते हैं जिसको ठीक कोई ना कर पाए सोराइस हो सकता इचियों से सो सकता एकजीमा हो सकता इन सबी रोगों में आधार भूत आउशदी हैं दूदी वोपड़े का रस अगर आपको ब्लड प्रशर बहुत उंचा होता है बहुत करेंडेशन नौर्माल करता है मोता को बहुत हो गया है और स्टी आगई है वजन बढ़ गया है धुदीवें धुपड़े का रस पीजे चार मेह निम्स पंकर देघर नीद यहां कि रात को दूदी वोपड़े का रस पीजे बहुत अच्छी है भूख नहीं लगती दूद म बूपड़े का रस्पीजिए भूप बहुत अच्छी लेगा। आखों की रोश्णी कम हो गई है जिनकी उनको दूदी बूपड़े का रस्पीजिए तो रोश्णी बढ़ जाएगे आखों तिन चार महींने लेकिं इसको जादा भी लेगे तो कोई तक्रीफ नहीं आने वाली चार महींने तो कम से कम लेगे लेजिए लेकिन अगर चार से तो घर में लगा लिए इतनी जगह में छोटी सी जगह में हो जाती है गंबले में भी मिलेगी जी इना नहीं इना समझे लेगा लेकिन परिजात में बहुत जल्डी होगा इसमें थोड़ा देर भी 40 मिन तकʊछ खाने सकते दूब्दी वोकणे का रफ लेने के बाद 40 मिनट तक कुछ खहणा कीने नहीं ऐसमें भाद कुछ भी खाथी सकते अब Papi it करसना मेने कभी नहीं बोला इसमें नंवर मिला इसमें नंगत मिला नमट मिलाया तो उसका सब ताकत खतम हो गया नमट नहीं मिला जी नहीं मिला तो कोतमीर का चलेगा जी नहीं मिला तो तुन्सी का रस्तों तो पत्ते सीधे डाल दीजे तो भी चलेगा समझ में आया दूदी बोपरा बहुत अद्बुत है मेरी आपको सबको एक छोटी सी सूचना है कि हिरदय रोग का कोई भी मरीच कोई भी पेशेंट डॉक्टर के पास गया और डॉक्टर ने बोला कि ओपरेशन कराओ कभी मत कराओ क्योंकि मैं आपको बताता हूँ कि ओपरेशन कराओ या मत कराओ स्थिति आपकी वही रहने वाली है ओपरेशन होने के बाद यही है कि 2.5.000.000 रुपए डॉक्टर आपसे ले लेगा गारंटी कुछ नहीं देगा वो कहेगा अगले दून भी हर्कते का सकता तो क्या फाइदा ओपरेशन कराने थे और मैं आपको बताओं घृदय घात का ओपरेशन करने वाले सब डॉक्टर अपना ओपरेशन कभी नहीं कराते वो खुद दूदय भोपड़े का रस्पिस कभी नहीं करा क्योंकि उनको माहिती है ओपरेशन के बाद भी ठीक कुछ नहीं होता यह से मेरे पास बहुत पेशाइंट है जिन्होंने ओपरेशन कराया एंजियो प्लास्टी कराया बाईपास सर्जिरी कराया फिर से हरे टटेट है और दुबारा पैसा नहीं था इसलिए ओपरेशन नहीं करा पाए और दूदी भोपड़ा लेना शुरू किया और वो ठीक है इसलिए ओपरेशन कराने की दिलकुल कोशुश मत करिए क्या होता है वो मैं समझाता हूँ डॉक्टर करता क्या है हिर्दय को रट देने वाली जो भाहिकाए हैं जिनको आर्ख्रीस कहते हैं हम लोग अंग्रेजी में उनमें एक स्प्रिंग डालता है डॉक्टर और वो इस्प्रिंग वही होती है जो वाल पैन में आपने देखिए वाल पैन में एक स्प्रिंग देखिए वो ही स्प्रिंग है उसको अंग्रेजी में स्टंट कहते है ये स्टंट तीन रुपए का बनता है और डॉक्टर जब आपको हिर्दय गात के ओपरिशन में इसको डाल रेता है तो तीन रुपए ले लेता है तीन रुपए की चीज़े बड़ और आपसे ढाई तीन लाक ले ले लेगा और बोलेगा गारेंटी कुछ नहीं है खल भी रटेक आ सकता तो फाइदा क्या उसको दल मनेदा इसलिए कभी भी हिर्दय गात का ओपरिशन कराने की कोशिश मत करिए दूदी भूपड़े के रस्से आपको कोई भी स्तिती ठीक हो जाएगी मुफद की दवा है ज्यादा सर्चा नहीं आएगा बहुत अच्छा प्रूश बूपड़े कम से कम दो प्रकार के तो मैंने देखे एक तो गोल होता है और एक लंबा होता है यह जो लंबा वाला है यह सबसे अच्छा है तो लंबा वाला जो गूपड़ा है उसका अरश सबसे अच्छा है गोल वाला जो है इसको जादा अच्छा नहीं माने भीच कम होगा तो सबसे अच्छा होगा और कड़ू है तो उसको अध्य प्रयोक कम कर tirar रोता है जब पक जाता रूचा हो कच्चा हो एक तो उसकी पहचान कैसे कर्मा एक दूदी भोपरा हाथ में लूजे उसमें नाखुन लगे तो आसानी से नाखुन अगर घुज गया तो वह बहुत अच्छा है और नाखुन घुज नहीं रहा है तो बिल्बूल बेपर है अगर निरोगी मानुस इसको पीएंगे तो क्या होगा शरीर के अंदर जितनी भी टॉक्सिक वेस्ट को क्या कहना चाहिए विजातिय द्रव या विजातिय तत्तु जो जो शरीर के अंदर घुजे हुए हैं जिसको जहर कहा जाता है दूधी भोपड़े का रस इस पूरे जहर को पेशाग की रास्ते निखाल दे ये शरीर की ऐसी सफाई करता है जैसे को ही नहीं कर सकता है बहुत अच्छी सफाई करता है रक्त की सफाई करता है जोइंस जितने पानी डाल के ना पी यह तो अच्छा है और अगर कोई मजबूरी है तो थोड़ा पानी डाल दीजिए ज्यादा मज़ा इतना मत पानी डाल दीजिए कि बोपड़ा ना रहे पानी ही रहे जाए थोड़ा सा मामूली मामूली उतना जब आप उसको फीस रहे हैं तो थोड़ा पानी तो लगेगा बिना पानी के प्रिसेगा नहीं उतना पानी हर महिने में 30 दिन तीस मिली लिटर का गिलास इतना काफी है और विमारीवालों को 300 मिली के सालबर ले सकते हैं कोई हरकत नहीं कोई सक् 아무iction